Hello everyone, welcome back to my channel. मेरे चैनल में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज के व्लॉग में मैं आप लोगों को ना तो कोई घाट घुमाने वाली हूँ, ना ही किसी विशेष मंदिर लेके जाने वाली हूँ, बल्कि वाराणसी में ऐसे बहुत सारे प्लेसेस हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं जिनका अपना अलग एक ऐतिहासिक महत्व है। उन्हीं सभी प्लेसेस को आज के वीडियो में मैं शामिल कर रही हूँ और इनका जो महत्व है मैं आपको अपने ओरल एक्सपीरियंस के साथ बताती चलूँगी। और मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करूँगी कि जब भी आप लोग दोबारा या पहली बार वाराणसी आएँ तो घाट मंदिर घूमने के अलावा इन सभी प्लेसेस पे ज़रूर विज़िट कीजिए, अपना एक्सपीरियंस गेन कीजिए। बनारस मेनली हम जब भी बनारस का नाम सुनते हैं तो हमें केवल गंगा आरती, गंगा घाट, जितने भी घाट हैं, अठासी घाट हैं, वो सभी घाटों के बारे में ही पता चलता है। सुबह शाम की आरती के बारे में पता चलता है। लेकिन यहाँ ऐसे बहुत सारे कुंड हैं जिनका अपना अलग महत्व है। मैं अपने व्लॉग में कई बार durga kund का जिक्र कर चुकी हूँ, क्योंकि यहाँ पे दुर्गा मैया का एक बहुत ही भव्य मंदिर है और कई बार यहाँ पे बहुत बड़ी बड़ी आफत विपत आ चुकी है, लेकिन इस मंदिर का बाल भी बांका नहीं हुआ। ये बहुत सिद्ध मंदिर है। लेकिन मैं इस मंदिर के या इसके कुंड के बारे में आज बात नहीं कर रही हूँ। मैं यहीं पास में रवींद्रपुरी कॉलोनी में स्थित कीनाराम बाबा मठ की बात कर रही हूँ, साथ में अस्सी भदैनी में स्थित लोलार्क कुंड की बात कर रही हूँ। जी हाँ दोस्तों, इन सभी कुंड का कई सारे ऐसे कूप हैं, कूप मतलब कुएं, बहुत सारे ऐसे कुएं हैं जिनके जल का बहुत महत्व है। मैं जब संकट मोचन गई थी, मुझे मालूम था कि वहाँ पे भी एक ऐसा कुआं है जिसका जल पान करना अपने आप में एक बहुत ही औषधिपूर्ण चीज़ का सेवन करना होता है। लेकिन अभी शायद वो हाल फिलहाल बंद कर दिया गया है या जो भी कुछ हो, मुझे डिटेल ज़्यादा नहीं मालूम चल पाया। बट जब मैं वाराणसी में रहती थी तो हर शनिवार मंगलवार को हम लोग उस कुएं का जल ज़रूर पीते थे मंदिर में दर्शन करने के बाद। तो यहाँ जितने भी स्थानीय मंदिर हैं, जितने भी प्राचीन मंदिर हैं, सभी के पास कुएं हैं और उन कुएं के जल का सिद्धिकरण है। वो सारे के सारे कुएं बहुत सिद्ध हैं, उनमें बहुत सारे औषधीय गुण हैं। ऐसा ही एक कुआं है वाराणसी के महामृत्युंजय मंदिर के पास का, जिसका जल बहुत सिद्ध है। सो वहाँ मैं आपको फिर कभी लेकर जाऊंगी। आज मैं लेकर जा रही हूँ ये लोलार्क कुंड में, जो कि भदैनी में स्थित है और यहाँ पे भी कई सारे मंदिर हैं। लोलार्क कुंड जो है बहुत गहरा है और अहिल्याबाई ने इसको पक्का बनवाया था। ये कुंड पहले से है, लेकिन ये अहिल्याबाई ने इसे पक्का बनवाया है।
इस कुंड का अपना बहुत महत्व है दोस्तों। कहते हैं जिन लोगों को संतान की प्राप्ति नहीं होती है वो लोग भी इस कुंड में आके अपनी मनोकामना मानते हैं और यहाँ पर स्नान करते हैं। और ये ऊपर से देखने पे एकदम कुएँ जैसा लगता है। मैं नीचे से ही जूम करके आप लोगों को दिखा रही हूँ। और हाँ, शाम चार बजे इसे बंद कर दिया जाता है दोस्तों। ये सुबह से लेके शाम तक ही खुला रहता है, उसके बाद ये बंद कर दिया जाता है। लोग यहीं पर नहाते हैं, स्नान करते हैं और यहीं पर अपने कपड़े सीढ़ियों पर फैला के सुखा लेते हैं। और इसकी भी कुछ विधि होती है कि आपको कुछ दिन कुछ लगातार मनौती के हिसाब से यहाँ स्नान करना होता है। सो काफ़ी सीढ़ियाँ हैं, लेकिन मैंने इसमें देखा है कि बहुत सारे बुज़ुर्ग से लोग भी आते हैं यहाँ पर दर्शन करने के लिए, स्नान करने के लिए। ना केवल संतान प्राप्ति के लिए, अपने बहुत सारे मनोरथ सिद्ध करने के लिए लोग यहाँ पर आते हैं। चारों तरफ से इस कुंड में आने जाने का रास्ता बनाया गया है और ऊपर बहुत ही भव्य मंदिर है। थोड़ी देर में मैं उस मंदिर भी आपको लेकर चलूँगी। वाराणसी के भदैनी में स्थित है ये मंदिर और लोलार्क कुंड अब तो बहुत सिद्ध हो चुका है क्योंकि लोग बहुत सारी मान्यताएं यहाँ पर आकर करते हैं। कई लोग नारियल वगैरह भी चढ़ाते हैं। जैसी जिसकी श्रद्धा होती है वैसी वो कामना करते हैं। सो जैसे ही मैं इस कुंड से बाहर निकल रही हूँ, कुंड में ताला लग गया है। सो मैं आप लोगों को बता दूँ कि यहाँ पे सुबह आठ बजे से लेके शाम चार बजे तक आया जा सकता है, उसके बाद ये कुंड बंद कर दिया जाता है। अब यहाँ के आसपास के मंदिर को मैं एक्सप्लोर कर देती हूँ। यहाँ पे बहुत ही प्रसिद्ध मंदिर है माँ महिषासुर मर्दिनी का, तो वहीं पर मैं आपको लेकर चल रही हूँ। जब भी मैं बनारस आती थी या जब भी मुझे अपने जीवन में कोई बड़ी सफलता हासिल करनी होती थी, मुझे यहाँ पे मेरे घर वाले दर्शन कराने के लिए लेकर आते थे। बनारस चूँकि गलियों का शहर है तो आपको गली-गली दिखाई दे रही होगी, लेकिन कई सारे यहाँ पे नवीन मंदिर का निर्माण किया जा चुका है। पहले ये सब कुछ एरिया एकदम ओपन था। यहाँ पे जो है पेड़ के नीचे ही शनिदेव का मंदिर था, शंकर भगवान की प्रतिमा स्थापित थी, लेकिन अब उसे अच्छे सुंदर मंदिर के रूप में बनवा दिया गया है। ये है महिषासुर मर्दिनी का मंदिर, लेकिन मैं यहाँ अंदर जाके कैप्चर नहीं कर रही हूँ क्योंकि अब मुझे लगता है कि अंदर से मंदिर में कैप्चर करना कहीं से भी ठीक नहीं है। अब मैं आप लोगों को लेकर चल रही हूँ रविंद्रपुरी में स्थित बाबा कीनाराम स्थल। इस मंदिर के द्वार पर ही लिखा है कि आप अंदर मोबाइल कैमरा इस्तेमाल नहीं करेंगे, ना आप फ़ोटो लेंगे, ना ही आप वीडियो लेंगे, इसलिए मुझे बस कुछ फ़ोटोज़ का सहारा लेना पड़ रहा है। लेकिन इस मठ का इतना महत्व है और ये मैंने अपने से एक्सपीरियंस किया है, मैंने अपनी आँखों से चीज़ों को देखा है, इसलिए मैं अपने आप को रोक नहीं पा रही हूँ आप लोगों तक अपना मैसेज पहुँचाने से। बाबा कीनाराम के बारे में तो आप लोग अच्छे से जानते ही होंगे, तुलसीदास जी के समय पे ही इनका भी समय काल चल रहा था और जितने अच्छे भक्त तुलसीदास जी थे उतने ही बड़े भक्त जो हैं कीनाराम बाबा थे, लेकिन ये अघोर पंथ को मानते थे। और इन्होंने यहाँ जो कुंड स्थापित किया है उस कुंड में स्नान करने का बहुत महत्व है। आप सभी लोग देख रहे होंगे ये सारी फ़ोटोज़ बाहर से ली गई हैं, इनको अंदर कैप्चर नहीं किया गया है, जूम कर कर के बाहर से कैप्चर किया गया है। लेकिन इस कुंड का इतना महत्व है कि किसी का बच्चा विकलांग हो, किसी को स्किन डिजीज़ हो, चर्म रोग हो या किसी को कितनी भी बड़ी बीमारी हो, इस कुंड में स्नान करना होता है। हर मंगलवार रविवार को यहाँ पे स्नान करना होता है और पांच मंगल पांच रवि ऐसे माना जाता है। तो यहीं पर रहना भी होता है। जिन लोगों के पास रहने के लिए स्थान नहीं होता वो लोग यहाँ पर एक शेड है उसके नीचे यहाँ पर रहते हैं और अपना आ, काम पूरा करते हैं, मनोरथ पूरा करते हैं। पहले स्नान में जो कपड़े छोड़े जाते हैं वो उनको साथ में लेके नहीं जाते हैं मरीज, बाकी के सारे दिन के स्नान वाले कपड़े अपने साथ लेकर जाते हैं। कपड़ों को पहन के ही स्नान किया जाता है। बहुत सारी बातें मुझे यहाँ पर पता चली हैं कि जब आपकी मनोकामना पूरी हो जाती है तो आपको कीनाराम बाबा को उनका प्रिय भोजन बनाकर चढ़ाना होता है। और उनका प्रिय भोजन क्या है? मछली चावल। जी हाँ दोस्तों, जो लोग मछली नहीं खाते हैं वो लोग पैसे दे देते हैं तो यहाँ के कर्मचारी उसे बनाकर भोग लगा देते हैं, लेकिन मनोरथ सिद्धि के बाद। और यहाँ पे जितने लोग भी आते हैं उन सभी की मनोकामना पूरी हुई है। कई लोगों को संतान प्राप्ति हुई है, कई लोगों के बच्चों को गलने वाला शरीर का रोग हो गया है, कुष्ठ रोग हो गया है या शरीर में फफोले हो गए हैं, किसी न किसी चर्म रोग से लोग पीड़ित हैं, चाहे वो बच्चा हो, चाहे वो बड़ा हो, चाहे वो बूढ़ा हो, वो इस मठ में आता है। और जैसा यहाँ पे नियम है उतने दिन कुंड में स्नान करके अपने आप को स्वस्थ करके ही यहाँ से जाता है। इस कुंड का मैंने बहुत ज़्यादा महत्व सुना है। मैं चाहती थी कि यहाँ पे मैं जाके अच्छे से वीडियो कैप्चर करूँ, बट मुझे इस बात की परमिशन नहीं दी गई। और मैं किसी न किसी तरह से आप लोगों तक ये मैसेज पहुँचाना चाहती थी, क्योंकि ये मठ बहुत पुराना है और मैंने इसकी बहुत महिमा सुनी है, पर मुझे जाने का सौभाग्य इस यात्रा में मिला। पहले मैं कभी नहीं गई, कभी मुझे ऐसा नहीं लगा कि मुझे इसे एक्सप्लोर करना चाहिए, लेकिन इस बार अंदर से मुझे लग रहा था कि एक बार जाके मुझे कीनाराम मठ भी देखना चाहिए। इतना सुंदर, इतना सुंदर कि मैं क्या बताऊं। हर तरह के यहाँ पे पशु पक्षियों का पालन केंद्र था ये, और साथ में साफ सफाई का इतना ध्यान रखा गया है। एकदम आश्रम में जैसी शांति होती है वैसी शांति, हरियाली, हर तरह की चीज़ें आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगी। तो एक बार आप लोग ज़रूर यहाँ पे अपनी यात्रा कीजिएगा। ज़्यादा समय नहीं लगता, मुश्किल से आधे घंटे का समय लगा था मुझे इसे एक्सप्लोर करने में और यहाँ की बातें सुनने और समझने में।
तो मिलती हूँ अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care, tata, bye bye. अगर ये वीडियो आप लोगों को अपने काम की लगी हो तो प्लीज़ इसे अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। मुझे कमेंट डाउन करना मत भूलिएगा और मुझे प्लीज़ मेरे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और अपना प्यार और आशीर्वाद इसी तरह बनाए रखिएगा। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में और मे बी वो भी कोई बहुत ही अच्छी सी बनारस की जगह होगी। अपना ख्याल रखिएगा। बाय बाय दोस्तों।